हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Prashant education hub. दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा बिहार पॉलिटेक्निक। इसमें हम आज मैथ का सेक्शन देखने वाले हैं जिसका टॉपिक क्या है हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे कि आप सभी को पता होगा दोस्तों कि बिहार पॉलिटेक्निक का फॉर्म निकल गया, अगर जो आपने अभी तक नहीं भरा है तो उसको आप फिल कर सकते हो, ठीक है। अगर जो आपको पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना है बिहार में तब, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए जो आज का टॉपिक है हमारा क्या है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। तो हम थोड़ा टॉपिक टॉपिक के बारे में बात करते हैं कि हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होता क्या है, ठीक है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में क्या होता है, एक हमारा सीरीज होता है। क्या होता है, सीरीज। सीरीज में क्या होता है दोस्तों, कुछ चीज़ घट रही होती है या फिर कुछ चीज़ें बढ़ रही होती है, ठीक है। मतलब कोई एक नंबर ऐसा हमारा हो रहा होता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं हम, कॉमन डिफरेंस बोलते हैं। उसी नंबर को क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस। और सीरीज का जो पहला नंबर होता है उसको क्या बोलते हैं हम, first term of the AP, ठीक है। देखिए अगर जो मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखाऊँ तो मैं थोड़ा समझाता हूँ, थोड़ा सा देखिए क्या हमारे पास मान लीजिए सीरीज है फाइव है, ठीक है, टेन, फिफ्टीन, यहाँ पे ट्वेंटी ऐसे ऑर्डर करके, ठीक है। तो जो सबसे पहला नंबर है सीरीज का, सबसे पहला नंबर ये क्या होता है हमारा, ए होता है। ए को क्या बोलते हैं, first number of the series, यानी कि फाइव। इसके बाद डी, देखिए तो, तो फाइव से टेन कितना, फाइव मतलब फाइव प्लस करेंगे फाइव में तब टेन आएगा। फिर देखिए टेन से फिफ्टीन कैसे जाएगा, यहाँ पे फाइव प्लस करेंगे तब जाके जाएगा हमारा। अब देखिए ट्वेंटी में ट्वेंटी कैसे बना होगा, फिफ्टीन से फाइव प्लस करेंगे तब जाके बनेगा, ठीक है। ये सब आपको आता होगा, लेकिन मैं थोड़ा सा रिकैप कर देता हूँ ताकि क्या हो, जो क्वेश्चन मैं करवाऊंगा उसमें आपको इजिली समझ में आए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारे पास यहाँ पे जो कॉमन डिफरेंस हो जाएगा, यहाँ पे फाइव फाइव है तो हमारा क्या हो गया फाइव। सबसे पहली बात, अगर जो कोई भी टर्म एपी में है या नहीं है, मतलब कोई भी सीरीज हमारा एपी में है या नहीं है, उसे सबसे अच्छी पहचान क्या है, उसका कॉमन डिफरेंस देखिए। अगर जो कॉमन डिफरेंस इक्वल है तो वो एपी में है, अगर जो कॉमन डिफरेंस इक्वल में नहीं है तो क्या है, वो एपी में हमारा नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं एन की। तो एन की वैल्यू हमेशा क्या होगा, natural number, positive natural number, ठीक है, पॉजिटिव नेचुरल नंबर, ठीक है, हमेशा एन की वैल्यू यही होगी, ठीक है। इसके अलावा एन की वैल्यू हमारा कुछ भी नहीं हो सकता, नेगेटिव में नहीं जा सकता, फ्रैक्शन में नहीं जा सकता, ठीक है। एन की वैल्यू हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव नेचुरल नंबर हमारा होगा, ठीक है। अब इससे रिलेटेड हम फार्मूले की थोड़ी सी बात करते हैं, ठीक है, क्या होता है हमारा फार्मूला। तो देखिए यहाँ पे अगर जो मैं बात करूँ ए एन का, तो ए एन बराबर क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D, ठीक है। यहाँ पे आप एन की वैल्यू रखते जाइए और डी की वैल्यू क्या होगा हमारा, मतलब निकलता जाएगा, ठीक है, टर्म की वैल्यू। और इसके बाद एक और फार्मूला होता है सम का, तो एस एन बराबर क्या होता है, एन अपॉन टू, और यहाँ पे क्या होगा two A plus N minus one into D, ये हमारा क्या होता है, एस एन की वैल्यू होती है, ठीक है। अगर जो और आपको थोड़ा सा और डीप में जाना तो यहाँ पे एस एन क्या होता है, एस एन बराबर में एन अपॉन टू, यहाँ पे ए प्लस ए एन, ठीक है, ये क्या होता है हमारा एस एन की वैल्यू हमारी होती है। एक और क्वेश्चन आता है, जैसे लास्ट टर्म से कोई लास्ट टर्म से इसका फाइंड करना होता है, ठीक है। तो लास्ट टर्म वाला फॉर्मूला क्या होता है, L minus N minus one into D हमारा ये होता है। तो एपी में आपको ये चार फॉर्मूले क्या करना है, इसके अंदर पढ़ना है, ठीक है। एपी में आपको ये चार फॉर्मूले पढ़ने हैं, ठीक है। सही से आपको इस पर कमांड बनाइए, इस पर क्वेश्चन सॉल्व करिए, इसी पे आपके क्वेश्चन सारे सॉल्व हो जाएंगे एपी के, ठीक है, जो भी है।
इसके बाद देखिए दोस्तों, चलिए फिर मैं आपको थोड़ा सा फार्मूले के बारे में बताता हूँ। ये हमारा सम होता है, ठीक है, और ये हमारा टर्म निकालना किसी भी चीज़ का। मान लीजिए मेरे को लिखना है ए टू, क्या लिखना है ए टू, तो ए टू को क्या लिखूंगा A plus D, A three लिखना है तो क्या होगा ए प्लस टू डी। देखिए यहाँ पे एन टर्म से क्या आएगा, एक कम आएगा, ठीक है। ये कैसे आ रहा है, मतलब ये कैसे हम लिख रहे हैं, इसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए अगर जो इस वाले फॉर्मूले में मैं एन की वैल्यू वन डालता हूँ, ठीक है, एन की वैल्यू वन, तो यहाँ पे देखिए वन बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास ए प्लस एन मतलब one minus one into D. तो ए वन बराबर क्या होगा ए, यानी कि सीरीज का जो पहला टर्म होगा वो किसके बराबर हो जाएगा हमारा ए वन के बराबर हमेशा होगा। जो ए होगा वो किसके बराबर होगा, ए वन के बराबर होगा। ए टू, अगर जो ए टू की बात करें हम यहाँ पे, तो ए टू बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास A plus two minus one into D. तो ए टू बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास ए प्लस में क्या होगा डी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि सीरीज का जो दूसरा नंबर होगा वो किसके बराबर होगा ए प्लस डी के बराबर। सीरीज का तीसरा नंबर होगा वो किसके बराबर होगा ए प्लस टू डी के बराबर। सीरीज का जो चौथा नंबर होगा वो किसके बराबर होगा ए प्लस थ्री डी के बराबर। सीरीज का जो पांचवा नंबर होगा वो किसके बराबर होगा ए प्लस फाइव डी के बराबर हमारा ये होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये क्या था, बेसिक था हमारा एपी का। अब हम चलते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन हमारा कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्या है हमारा, the common difference of two minus two minus four minus six minus eight is, ठीक है। हमें क्या बताना है, इसका कॉमन डिफरेंस बताना है। सबसे पहली बात यह है दोस्तों, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में आपको एपी नहीं बोला गया है, ठीक है, ये एपी में तो नहीं है, ऐसा बोला नहीं है, खाली कॉमन डिफरेंस पूछ रहा है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी तक दे रखा है, हो सकता है आपको एक और ऑप्शन ई दे दे जिसमें क्या हो आपका नन ऑफ दीज हो, ठीक है। तो देखिए जब भी एपी नहीं बोले तो क्या करना है, आपको सारा कॉमन डिफरेंस चेक करना है, ठीक है। जब भी एपी नहीं बोले तो आपको सारा कॉमन डिफरेंस चेक करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे तो ए हमारे पास ए वन हो गया, A two, A three, A four, ठीक है। तो डी निकालते सबसे पहले, तो डी बराबर क्या होता है हमारा A two minus A one, तो यहाँ पे देखिए क्या होगा माइनस फोर और माइनस में टू हो जाएगा, तो minus four minus minus plus हो गया, माइनस का फोर प्लस का टू क्या आ जाएगा हमारा माइनस टू। तो डी की वैल्यू क्या आ गई माइनस टू हो गया, ठीक है। अब ऐसी डी बराबर क्या देखते हैं यहाँ पे A three minus A two, तो ए थ्री क्या हो गया माइनस सिक्स और यहाँ पे क्या हो गया माइनस में फोर, तो माइनस सिक्स प्लस फोर क्या आ गया माइनस टू। ऐसे फिर से डी निकाल के देखते हैं, तो डी बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा, यहाँ पे देखिए डी बराबर क्या हो जाएगा ए फोर माइनस में ए थ्री, ठीक है। तो माइनस एट और माइनस में माइनस सिक्स, तो माइनस एट प्लस सिक्स क्या आ गया हमारा माइनस टू। तो डी की वैल्यू क्या आ गया माइनस टू, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी ऑप्शन ए क्या होगा इसका सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, माइनस टू, ठीक है। तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, next term of the sequence. हमें क्या बताना है, next term of the sequence क्या होगा इसमें हमें बताना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमें A one A two A three दे रखा है, हमें क्या निकालना है ए फोर निकालना है, ठीक है। नेक्स्ट टर्म तो यही होगा A one A two A three A four. अभी मैंने आपको बताया था ए फोर, ए फोर को क्या बोल सकता हूँ ए प्लस थ्री डी बोल सकता हूँ।
ए प्लस थ्री डी बोल सकता हूँ ए फोर को। यहाँ पे ए की वैल्यू टेन हो जाएगा, डी क्या हो जाएगा हमारा A two minus A one, यानी कि एट माइनस टेन बराबर क्या हो गया माइनस में टू हमारा डी हो जाएगा, ठीक है, तो माइनस टू हो गया। अब देखिए ए फोर बराबर क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू टेन हो जाएगा प्लस थ्री इंटू माइनस में टू, तो टेन माइनस सिक्स क्या आ गया हमारा फोर। डी की वैल्यू क्या आ गया, ए फोर की वैल्यू टेन आ गया, ठीक, फोर आ गया, सॉरी ए फोर की वैल्यू फोर, यानी कि ऑप्शन बी क्या होगा इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है हमारे पास, यहाँ पे क्वेश्चन है six term of the AP, हमें क्या बताना है sir, six term of the AP हमें इसके अंदर बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिक्स टर्म बताना है, तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री, ए की वैल्यू थ्री हो गया। डी निकालेंगे तो डी क्या हो जाएगा A two minus A one, यानी कि फाइव माइनस थ्री बराबर टू हो गया। सिक्स टर्म निकालना है ए सिक्स, तो ए सिक्स तो क्या बोल सकता हूँ ए प्लस फाइव डी बोल सकता हूँ। मैं ये वाला फॉर्मूले पे नहीं जा रहा, A plus N minus one into D पे, ठीक है, ये तो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, ठीक है, तो लेकिन मैं यहाँ पे इजीली इसको कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा ट्वेल्व, मतलब ए की वैल्यू हमारा थ्री है, तो थ्री फाइव इंटू टू तो क्या हो जाएगा थर्टीन हो जाएगा। इसका ऑप्शन क्या होगा सी सही हो जाएगा, ठीक है। आप इतना ईजी तरीके से इसको कर सकते हो, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, if the N term of the AP, N term देखिए आपको दे रखा है, तो हम इसमें बोला कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है, यानी कि हमें कॉमन डिफरेंस इसका बताना है। तो देखिए सबसे पहले हम ए एन, ए एन क्या है हमारे पास, ए एन हमें दे रखा है फोर एन प्लस फाइव, तो यहाँ पे A one A two A three की वैल्यू बना लीजिए, तो ए वन बराबर क्या हो जाएगा four into one plus five, तो ए वन बराबर क्या हो गया हमारा नाइन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे हम ए टू बराबर लिखेंगे तो यहाँ पे four into two plus five, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एट प्लस फाइव बराबर क्या हो गया थर्टीन हो गया। ऐसे ए थ्री बराबर क्या हो जाएगा four into three plus five, तो ट्वेल्व प्लस फाइव बराबर क्या हो गया हमारा सेवनटीन हो गया। अब जो सीरीज बना वो नाइन थर्टीन, ठीक है, नाइन थर्टीन और सेवनटीन, ये हमारा सीरीज बना है, ठीक है। और डी निकालेंगे तो डी क्या हो जाएगा हमारे पास, डी बराबर में A two minus A one, तो थर्टीन माइनस नाइन, तो कितना आ गया हमारा फोर, तो इसका ऑप्शन क्या होगा डी सही हो जाएगा, फोर इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोला गया था, N term of AP, हमें एन टर्म बताना एपी का, ठीक है। जो एपी क्या है हमारा दे रखा है two four six eight. N term की बात करें तो यहाँ पे एन की वैल्यू किसके बराबर होगा, एन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। एपी है तो ए बराबर क्या हो गया टू, डी बराबर क्या हो जाएगा A two minus A one, तो फोर माइनस टू बराबर क्या हो गया टू, डी की वैल्यू टू हो गया। अब हम यहाँ पे ए एन का फॉर्मूला लगाएंगे, ए एन बराबर क्या हो जाएगा A plus N minus one into D, तो ए एन बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, ए की वैल्यू टू है, यहाँ पे एन हमारा एन ही हो जाएगा माइनस वन इंटू टू, ठीक है। यहाँ पे two plus two N minus two, minus two से प्लस टू कट जाएगा, तो ए एन बराबर क्या आ गया टू एन, तो यानी कि ऑप्शन क्या हो गया ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए क्या बोला, in the series एक सीरीज दे रखा है, क्या है हमारे पास ट्वेंटी, एटीन और सिक्सटीन, ठीक है। इसमें आपको बताना है टू इज अ टर्म, ठीक है, minus two is a term, minus two किस टर्म का है, ठीक है, टू हमें माइनस टू बताना है। तो यहाँ पर देखिए हमें ए एन की वैल्यू क्या दे रखा है, माइनस टू, सीरीज दे रखा है तो ए क्या दे रखा है हमें ट्वेंटी दे रखा है, डी निकालेंगे तो A two minus A one हो जाएगा, यानी कि एटीन माइनस ट्वेंटी, तो डी बराबर क्या हो गया हमारा, हमें A plus N minus one into D, ठीक है। यहाँ पर देखिए ए एन क्या हमारा माइनस टू, ए क्या हो गया ट्वेंटी, और एन हमें नहीं पता, और डी हमें पता क्या है हमारा माइनस टू, ठीक है। तो प्लस का प्लस का ट्वेंटी इधर किस में आएगा माइनस में, तो माइनस में ट्वेंटी टू हो जाएगा, बराबर में एन माइनस वन इंटू क्या हो जाएगा माइनस में टू हो जाएगा। तो एन माइनस वन बराबर क्या होगा minus twenty two upon minus two, तो माइनस टू माइनस कट जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा इलेवन आ जाएगा, ठीक है। तो एन माइनस वन बराबर में इलेवन, तो एन बराबर इलेवन प्लस वन, तो एन बराबर क्या आ गया ट्वेल्व, तो एन की वैल्यू क्या हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व टर्म इसका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन सी क्या होगा इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों अब जो क्वेश्चन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आपको इस बार एग्जाम में देखने को मिल जाए, ठीक है। तो एक मिनट देखिए यहाँ पे क्या डिटरमाइन करना है, एम की वैल्यू हमें डिटरमाइन करना है, और हमें दे के रखा है two M plus one, M plus one, M minus plus three दे रखा है, ठीक है, माइनस एम प्लस थ्री हमें ये दे रखा है, तो हमें एम की वैल्यू इसके अंदर बताना है। तो इसको करने का दो तरीका है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ केस वन से, ठीक है। तो केस वन में क्या होता है कि हमारा A one A two A three, A one A one A two A three, तो जो होता है ए टू, ए टू को होता है वो किसके बराबर होता है, फर्स्ट एंड लास्ट टर्म के एवरेज के क्या होता है बराबर होता है, यानी कि A one plus A two के एवरेज यानी कि टू के बराबर, इसके बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए मैं पहले इस पहले फॉर्मूले से करवाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा ए टू, ए टू क्या हो जाएगा एम प्लस वन हो जाएगा बराबर ए टू, मतलब ए टू हमारा तो हो गया, और ए वन क्या हो जाएगा two M plus one plus यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस में एम प्लस थ्री अपॉन में टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एम प्लस वन हो जाएगा बराबर में यहाँ पे two M plus one minus में M plus three divided by two. अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा एम प्लस वन हो जाएगा बराबर टू एम में से एक एम चला जाएगा, कितना बचेगा एम प्लस फोर बचेगा, ठीक है। यहाँ पे फोर डिवाइडेड बाई टू। अब देखिए ये किसके अंदर है डिवाइड में, उधर किस में जाएगा मतलब इधर किस में आएगा मल्टीप्लाई में आएगा, तो यहाँ पे टू एम प्लस टू हो जाएगा बराबर में एम प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है। प्लस का एम माइनस में प्लस का टू इधर भी किस में आएगा माइनस में, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यह टू एम माइनस एम हो जाएगा बराबर में फोर माइनस टू, तो एम की जो वैल्यू आएगी वो हमारी क्या आ जाएगी, एम की वैल्यू हमारा एम बराबर में टू, तो एम की वैल्यू क्या आ गया हमारा टू आ गया, तो यहाँ पे एम की वैल्यू टू यानी कि ऑप्शन बी क्या हो गया इसका सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए ये तो केस वन था हमारा, ठीक है, ये केस वन है। अब केस टू देखिए क्या कर सकते हैं हम इसमें, अगर जो आपको ये मेथड समझ नहीं आया तो आपको केस टू देखिए, अगर जो ये एपी में है, एपी में है तो इसका जो कॉमन डिफरेंस होगा वो क्या होगा इक्वल होगा, हमारा कॉमन डिफरेंस तो इक्वल होगा, यानी कि अगर जो डी लिखूँ तो डी क्या लिख सकता हूँ मैं इसमें तीन टर्म में A two minus A one और फिर D A three minus A two मैं इसमें लिख सकता हूँ, ठीक है। अब देखिए दोनों डी क्या होगा इक्वल होगा ना, कॉमन डिफरेंस तो इक्वल होता है, तो मैं इसको A two minus A one बराबर A three minus A two भी तो लिख सकता हूँ, तो देखिए ए टू क्या है हमारा, एम प्लस वन है, और ए वन क्या है, माइनस में टू एम प्लस वन हो जाएगा। ए थ्री क्या हो जाएगा, माइनस में एम प्लस थ्री हो जाएगा। ए टू क्या हो जाएगा, माइनस में एम प्लस वन हमारा हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, माइनस को ब्रैकेट के अंदर डालते हैं तो क्या होगा, एम प्लस वन हो जाएगा, माइनस में टू एम माइनस में वन हो जाएगा, equal to minus m plus three हो जाएगा, माइनस एम और माइनस में वन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे प्लस में एम है और माइनस में एम, क्या आ जाएगा, माइनस एम आ जाएगा, और वहाँ पे प्लस वन माइनस वन कट जाएगा, इक्वल टू यहाँ पे देखिए माइनस एम और माइनस एम कितना हो जाएगा, माइनस में टू एम हो जाएगा, प्लस थ्री माइनस वन क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। माइनस में टू एम इधर किस में आएगा, प्लस में आ जाएगा, तो minus m plus two m हो जाएगा, बराबर में टू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, माइनस एम में से टू एम चला जाएगा, कितना बचेगा, एम बराबर में टू, तो एम बराबर टू हमारा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो एम बराबर टू इसमें भी यार केस वन में भी एक केस टू में आ रहा है, ठीक है। तो आपको जो भी मेथड सही लगता है वो आप एग्जाम में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन को करने के लिए। The eight term of the series whose T n minus one बराबर में थ्री एन प्लस वन दे रखा है, ठीक है। हमें इसमें एक टर्म फाइंड करना है, तो देखिए हमें टी एट फाइंड करना है, टी एट, और हमें दिया क्या है, टी एन माइनस वन बराबर क्या दे रखा है हमें, थ्री एन प्लस वन, ठीक है। अब देखिए अगर जो टी एट इसमें मेरे को लिखना है तो यहाँ पे क्या वैल्यू पुट करूँगा तो एट आएगा मेरा, एन माइनस वन है ना, यानी कि नाइन को पुट करना पड़ेगा। तो इसमें मैं जो नाइन माइनस वन बराबर यहाँ भी नाइन, एन की वैल्यू नाइन पुट करा तो यहाँ भी नाइन पुट करना होगा प्लस वन, तो टी नाइन माइनस वन बराबर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन प्लस वन, तो प्लस वन, ठीक है। तो टी एन माइनस वन बराबर क्या आ जाएगा हमारा twenty one eight, twenty eight आ जाएगा, क्या आ जाएगा हमारा seventeen plus one twenty eight, यानी कि ऑप्शन बी क्या होगा इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। N term of the series A P is three n minus one, ठीक है, ये दे रखा है। तो हमें सीरीज बताना है, यहाँ पे क्या बताना है, इसका सीरीज क्या हमारा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमें दे रखा है ए एन बराबर में थ्री एन माइनस में वन, तो यानी कि ए वन ए टू की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर जो मैं ए वन लिखता हूँ तो ए वन बराबर क्या होगा, three into one minus one, तो ए वन बराबर में थ्री माइनस वन हो जाएगा, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक है। क्या ये तो बी और डी क्या हुआ, कट जाएगा हमारा, बी और डी तो ऑप्शन हमारा होगा नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन से आप देखो इसको एलिमिनेट कर सकते हो, यहाँ पे टू तो ए और सी, ए और सी में से कोई एक होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए फाइव है और यहाँ पे क्या है हमारा फाइव है, दोनों यानी कि जो ए टू है वो तो सेम है, डिफरेंस कहाँ पे हमारा देखिए ए थ्री में डिफरेंस है, तो हम अब कौन सा फाइंड करेंगे हम इसके अंदर, ए थ्री फाइंड करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं ए थ्री बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, three n minus three into three minus में वन, यानी कि नाइन माइनस वन बराबर क्या आ गया एट, तो हमारे पास क्या हो जाएगा ऑप्शन ए क्या होगा इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो ये लॉजिक्स लगा के भी आप एग्जाम में क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है हमारा, एक हमें सीरीज दे रखा है, एपी दे रखा है, ठीक है, और इसमें पूछा गया one eight one eighty one term, ठीक है, ए वन एटी वन टर्म हमारा कौन सा होगा, यानी कि हम कहे, कहे तो इसको ए एन बराबर में क्या दे रखा है वन एटी वन दे रखा है, और ए पी बराबर में क्या दे रखा है हमें फाइव थर्टीन और ट्वेंटी वन, तो ए बराबर फाइव हो जाएगा, डी बराबर क्या हो जाएगा A two minus A one, तो थर्टीन माइनस फाइव, तो डी बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, ए हमारा आ जाएगा एट, ठीक है, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी एट आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे हमारा अब हम निकालते हैं ए एन, तो ए एन बराबर में a plus n minus one into d. तो ए एन हमारा एट वन एट हो गया और ए क्या हो गया हमारे पास फाइव हो जाएगा, और एन हमें नहीं पता, एन की तो वैल्यू निकालनी है, एट आ गया। अब देखिए फाइव इधर, अगर जो हम इसको इधर भेजेंगे तो eight one eight minus five हो जाएगा, प्लस बराबर में क्या होगा n minus one into eight. बहुत सारे बच्चे क्या कहते हैं इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं इसके अंदर, तो ऐसे मत कीजिए, ठीक है। अगर जो आपको सही से आता है तब आप मल्टीप्लाई कीजिए। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे वन सेवन सिक्स हो जाएगा बराबर n minus one into eight. Multiply में किस में आएगा डिवाइड में, तो एन माइनस वन बराबर क्या हो जाएगा one seven six divided by eight. अब इसको काट दीजिए, कितना कट जाएगा ट्वेंटी टू टाइम पे ही हमारा कट जाएगा। तो एन माइनस वन बराबर क्या आ जाएगा ट्वेंटी टू आ जाएगा, ठीक है। एन माइनस वन बराबर ट्वेंटी टू, तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी टू प्लस वन, तो एन बराबर क्या आ गया ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री हम देखते हैं ऑप्शन में है या नहीं, हाँ ऑप्शन सी क्या है इसका सही जवाब है, ठीक है। तो दोस्तों अगर जो वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। अगर जो आपका रिस्पांस अच्छा आया तो मैं बहुत जल्दी ही बिहार पॉलिटेक्निक पे लाइव क्लास आपका शुरू कर दूंगा, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।